लास्ट वीडियो में हमने जाना था species richness और स्पीसीज इवननेस के बारे में। आज हम बायोडाइवर्सिटी के अगले टॉपिक Alpha, Beta और गामा बायोडाइवर्सिटी के बारे में जानेंगे। इस पर प्रश्न बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं वनडे एग्जाम में, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हों। तो समझते हैं और स्टार्ट करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले
Hit the like button and don't forget to subscribe the channel and leave a comment that you like the video or not. Okay, and don't forget to share the video with your friends as well. Thank you so much.
तो समझेंगे Alpha Diversity किसे कहते हैं, Beta Diversity किसे कहते हैं और Gamma Diversity किसे कहते हैं। स्टार्ट करते हैं। Alpha Diversity क्या होती है कि diversity within a particular area, okay, यानी कि एक एरिया में कितनी diversity है, बायोडाइवर्सिटी है, यानी कि उस एरिया में कितनी नंबर ऑफ स्पीसीज पाई जाती हैं, ठीक है ना। जैसे is usually expressed by the number of species, और इसको क्या बोलते हैं नंबर ऑफ स्पीसीज को, species richness. लास्ट वीडियो आप देख सकते हैं। यानी एक एरिया में मान लो चार स्पीसीज पाई जाती हैं तो वो बोलेंगे उसकी Alpha Diversity है, तो उसकी Alpha Diversity कितनी हो जाएगी, फोर। ओके, तो ये हो गई Alpha Diversity की डेफिनेशन। अब हम समझेंगे Beta Diversity क्या होता है। तो Beta Diversity क्या होता है, दो ecosystem है, ओके, ये दो, एक ये है और एक ये है। तो इन दोनों में कंपेयर किया जाएगा कितना चेंज आया है, इन दोनों में कितना चेंज है, उस चेंज को बोलेंगे Beta Diversity. और चेंज किसमें, नंबर स्पीसीज में कितना परिवर्तन या चेंज आया है। जैसे it is a comparison of diversity between ecosystem, इन दोनों के बीच में कंपेयर किया जाएगा। Usually measured as the change in the number of species, यानी कि इन दोनों में कितना स्पीसीज में कितना चेंज आया है, इसको हम अच्छे से समझेंगे एग्जाम्पल में, ठीक है। ये हो गई Beta Diversity. और तीसरा होता है Gamma Diversity. ये क्या होता है कि एक बड़ा सा मान लो रीजन है जिसमें तीन सब रीजन है, ओके, तो इस पूरे बड़े से रीजन में टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी है ओवरऑल, उसको बोलेंगे Gamma Diversity. अब हम समझ लेते हैं, पहले स्टार्ट करते हैं। पहले Alpha Diversity निकालना है। ये मान लो स्पीसीज है, तो टोटल स्पीसीज कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। लेकिन जो फॉरेस्ट है यानी एक ecosystem ये हो गया, ग्रासलैंड दूसरा ecosystem ये है और तीसरा है ecosystem डेजर्ट। ये मान लो पूरी पृथ्वी की बात की जा रही है, ओके। तो फॉरेस्ट में कितनी है, एक दो तीन चार पाँच। तो इसकी जो Alpha Diversity फॉरेस्ट की, ग्रासलैंड की और डेजर्ट की अलग अलग होगी। तो जंगल में कितनी स्पीसीज हैं, पाँच, तो इसकी Alpha Diversity कितनी हो गई, पाँच। अगर घास भूमि ग्रासलैंड की बात की जाए तो यहाँ स्पीसीज कितनी है, एक दो तीन। जो स्पीसीज का नाम है डी वो भी है, जो स्पीसीज का नाम है ई और एफ ये हैं। तो इसकी जो होगी Alpha Diversity वो तीन होगी। और रेगिस्तान में मान लो सिर्फ एक स्पीसीज है जिसका नाम है जी, तो उसकी कितनी हो जाएगी Alpha Diversity, वन। तो ये हो गई हमारी Alpha Diversity, जो कि हर एक ecosystem की अलग-अलग होती है। जो उसकी species richness होती है उसी को बोलेंगे Alpha Diversity. अब हम समझते हैं Beta Diversity. Beta Diversity में क्या होता है, चेंज इन स्पीसीज नापा जाता है, ठीक है। तो कंपेयर होगा, तो पहले फॉरेस्ट और ग्रासलैंड का देख लेते हैं। तो बिटवीन फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड तो कितना चेंज आया, तो देखो जरा, ये तो दोनों में सेम है, तो ये चेंज में काउंट नहीं किया जाएगा। तो चेंज क्या है, तीन स्पीसीज ये बदली हैं और एक यहाँ पर ये एक्स्ट्रा है, तो कितनी चेंज है यहाँ पर, टोटल चार का चेंज आया। तो इन दोनों की जो कंपेयर करोगे फॉरेस्ट और ग्रासलैंड की Beta Diversity है वो कितनी आएगी, फोर। दूसरा फॉरेस्ट और डेजर्ट की देख लेते हैं, तो फॉरेस्ट में कितनी है, एक तीन दो पाँच। क्या ये इनमें से पांचों में से कोई यहाँ पाई जाती है डेजर्ट में, रेगिस्तान में नहीं पाई जाती हैं। और एक ये है फिर छः, क्या ये छः यहाँ पर पाई जाती है, नहीं। तो सारे चेंज ही हैं इसमें, तो टोटल इसकी कितनी हो जाएगी, पाँच और एक छः। अब कंपेयर करते हैं ग्रासलैंड और डेजर्ट की, तो ग्रासलैंड में है ये तीन, क्या दोनों में कोई कॉमन है, नहीं कॉमन है। और डेजर्ट में ये है, क्या ये कॉमन है, नहीं कॉमन है। तो तीन और एक चार, तो इन दोनों के बीच की कितनी हो गई हमारी, चार। तो समझ गए ना, पहले से अच्छे समझ सकते हैं कि इन दोनों में अगर पता करना हो कि इसकी Beta Diversity कितनी आएगी तो चेंज मापा जाता है। तो इन दोनों में कोई चेंज नहीं हुआ, ये यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो चेंज कहाँ पे हो रहा है, ये तीन, ये यहाँ पर है लेकिन यहाँ नहीं है, ये यहाँ पर है लेकिन यहाँ नहीं है, तो इसकी कितनी आई थी, चार। तो ये हो गई हमारी Beta Diversity. आगे हम समझते हैं Gamma Diversity. तो Gamma Diversity क्या होता है, ओवरऑल जो पूरा बड़ा सा जो डिफाइंड रीजन है वहां पर नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी पाई जा रही हैं सबको काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो देखो जरा, तीन दो पाँच, और ये तो काउंट हो ही गई फिर, और एक छः और एक सात, तो एक टोटल कितनी हो गई यहाँ स्पीसीज, सात, एक दो तीन चार पाँच, तो ये दोनों तो यहाँ पाई ही जा रही हैं और ये एक्स्ट्रा आ गई तो छः और एक एक्स्ट्रा हो गई ये सात। तो टोटल ये जो Gamma Diversity आएगी इस पूरे रीजन की, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड और डेजर्ट को मिला दिया जाए तो मान लो ये पूरी एक पृथ्वी बन गई, ठीक है ना। तो इसमें टोटल कितनी इसकी Gamma Diversity, सेवन है। तो ये था हमारा Alpha Diversity, Beta Diversity और Gamma Diversity. शायद आपको समझ आ गया होगा। तो अगर आपको हमारा कंटेंट बेहतर लगा हो तो कीप वॉचिंग, जल्दी आएंगे किसी और टॉपिक के साथ। Thank you.